Brought to you by 5paisa.com. Investing made easy and rewarding. Download the app now.
प्रधानमंत्री narendra modi ने विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर देश को संबोधित करते हुए बताया कि भारत ने petrol में 10% ethanol blending के लक्ष्य को प्राप्त कर लिया है। इतना ही नहीं, भारत ने इस लक्ष्य को समय से पहले ही हासिल कर लिया है। इस लक्ष्य को हासिल करने से भारत को तीन बड़े फायदे हुए हैं। क्या हैं वो फायदे और क्या होता है एथेनॉल, चलिए जानते हैं। सबसे पहले आपको सुनाते हैं प्रधानमंत्री narendra modi ने इस पर क्या कहा।
आज भारत ने petrol में 10% ethanol blending के लक्ष्य को प्राप्त कर लिया है। आपको ये जानकर भी गर्व की अनुभूति होगी कि भारत इस लक्ष्य पर तय समय से 5 महीने पहले पहुंच गया है। ये उपलब्धि कितनी बड़ी है, इसका अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि साल 2014 में भारत में सिर्फ 1.5% इथेनॉल की petrol में ब्लेंडिंग होती थी। इस लक्ष्य पर पहुंचने की वजह से भारत को 3 सीधे फायदे हुए हैं। एक तो इससे करीब 27 लाख टन कार्बन एमिशन कम हुआ है। दूसरा, भारत को 41,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की विदेशी मुद्रा की बचत हुई है। और तीसरा महत्वपूर्ण फायदा, ये देश के किसानों को ethanol blending बढ़ने की वजह से 8 वर्षों में 40,000 करोड़ रुपए से भी ज्यादा आय हुई है। मैं देश के लोगों को, देश के किसानों को, देश की ऑयल कंपनियों को इस उपलब्धि के लिए बधाई देता हूं।
तीन सबसे बड़े फायदों की बात करें तो एक तो इससे करीब 27 लाख टन कार्बन एमिशन कम हुआ है, दूसरा 41,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की विदेशी मुद्रा की बचत हुई है और तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण, किसानों को ethanol blending बढ़ने की वजह से 8 सालों में 40,600 करोड़ रुपए की आय हुई है।
आपको बता दें, पेट्रोलियम मंत्रालय का लक्ष्य है कि आने वाले 2023 तक भारत इथेनॉल की 20% ब्लेंडिंग का लक्ष्य हासिल कर ले। अब बात इथेनॉल पर करते हैं, यानी इथेनॉल क्या होता है इस पर करते हैं। इथेनॉल एक इको फ्रेंडली फ्यूल है। ये एक तरह का अल्कोहल है जिसे petrol में मिलाकर गाड़ियों में फ्यूल की तरह इस्तेमाल करते हैं। इथेनॉल का उत्पादन गन्ने से होता है। ethanol blending वाले petrol से आम आदमी को भी बड़ा फायदा है। कैसे? दरअसल petrol में इथेनॉल मिलाने से petrol के उपयोग से होने वाला प्रदूषण कम करने में मदद मिलती है। इसके इस्तेमाल से गाड़ियां 35% तक कम कार्बन मोनोऑक्साइड का उत्सर्जन करती हैं। सल्फर डाइऑक्साइड और हाइड्रोकार्बन का उत्सर्जन भी इथेनॉल कम कर देता है। इथेनॉल में मौजूद 35% ऑक्सीजन के चलते ये फ्यूल नाइट्रोजन ऑक्साइड के उत्सर्जन को भी कम करता है। तो देखा आपने, ये इथेनॉल कितने काम की चीज है। चलिए अब प्रदूषण को रोकने का उपाय ढूंढे ही जा रहे हैं तो थोड़ी बात विश्व पर्यावरण दिवस पर भी होनी चाहिए। आपको बता दें, संयुक्त राष्ट्र संघ की ओर से वैश्विक स्तर पर पर्यावरण प्रदूषण की समस्या और चिंता की वजह से विश्व पर्यावरण दिवस मनाने की नींव साल 1972 में रखी गई थी। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में इसकी शुरुआत हुई थी। दुनिया का पहला पर्यावरण सम्मेलन स्वीडन में आयोजित किया गया था, जिसमें 119 देश शामिल हुए थे। पहले पर्यावरण दिवस पर भारत की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने भारत की प्रकृति और पर्यावरण के प्रति चिंता को जाहिर किया था। उम्मीद है ये खबर आपके कुछ नया जानने के काम आई होगी। बने रहें biztak के साथ।